दोस्तों मैं आपको बता दूँ दानवीर गर्ण का जन्म एक कुंति से गवा था उसने एक रिशी की तपशक की थी तो उस रिशी ने वर्दान दिया था कि तुम चाहो उसे पा सकती हो तब कुंति ने परिक्षार लेने के मकसद से उन्होंने सुर्य देव को याद किया तो सुर्य देव ने पर्शन होकर कुंति से वर्मांगने को का तो कुंति ने ऐसे ही मन में सोच कर उन्होंने पुत्र रदनी के वर्मांगा जिससे पर्शन होकर सुर्य देव ने उनको पुत्र दिया था जिसके दीवे कवच कुंदल थे उन्तीन ने लोग दुनिया में अपनी इच्छत बचाने के लिए उसने उस पुत्र को नदी में बहा दिया था जिससे वो पुत्र नदी में बहता हुआ अधिरत को मिला जिससे उसको बाद में सुथ पुत्र के नाम से जानने लगा उसके बाद उन्होंने अर्जुन और कोरो के भी जुद्ध की पढ़ती हो रही थी तब उसने उन्होंने उसमें अर्जुन को सरस्वेश्ट द्रोंद्ध उसको अंगदेश का राजब ना दिया कि उसके बाकर में को के साथ हो गया और मागार के लिए कंपरो के साथ नहीं यूद्ध दिखिया था और अर्जुन के आथ वह नहीं प्लिक पकी